हेलो दोस्तो, स्वागत है आपका छपन बोग किचन में, आज की हमारी रेसिपी है पत्ता गोवी, तो आए जानते हैं इसे बनाने में किस-किस इंक्रीडेंट्स की जुएट पड़ती है, जिंजर काली का पेस्च, एक टमाटर कटा हुआ, थोड़ा सा जनिया, तीन से चार हर मिर्च कटी हुई, एक कटोरी मटर, वेरी टेवल ओयल, पत्ता गोवी कटा हुआ, आए दोस्तो, इसे बनाना शुरू करते हैं, सबसे पहले हम गैस पर कडाई रखेंगे, उसे थोड़ देर गरम होने देंगे, अब हम इसमें 4 टेवल स्कून वेरी टेवल ओयल डालेंगे, जीरे को जब तक गरम करेंगे, जब तक रंग ब्राउन नहीं हो जाएगा, जीरा ब्राउन हो चुका है, अब हम इसमें कटा हुआ प्यास जालेंगे, और प्याज को अच्छे से फृाई कर लेंगे, दो से तीन मिट के लिए, दोस्तो, हमारी प्याज बुन चुकी है, अब अब इसमें जिंजर गाली का पेस्ट डालेंगे और साथ ही कटवी मिट्च डालेंगे फिर इसे मिक्स कर लेंगे दोस्तों अब इसमें आदा टेवल स्पून लाल मिट्स कर डालेंगे और एक तिहाई टेवल स्पून हल्दी कर डालेंगे और नमक स्वाज अनुसार डालेंग और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसके बाद हम इसे प्लेट से ढख देंगे ताकि ये सारे मसाले अच्छे से पक जाएं दोस्तों अब हम इसमें कटा हुआ पत्ता गोवी डाल देंगे अब हम कर्ची से पत्ता गोवी को सारे मसालों में मिक्स कर लेंगे फिर इसे 15-20 मिनिट के लिए प्लेट से कवर कर देंगे दोस्तों बीच बीच में चेक करते रहेगा और इसे कड़्ची से चलाते रहेगा दोस्तों हमारी पत्ता को भी हो गई है तयार अब हम इसे धनी से गारिश कर लेंगे देखने में पत्ता को भी काफी अच्छी लग रही है और खुश्बू भी बड़ी लाजवाब आ रही है दोस्तों आप भी इसे गर पर जरूर ट्राइ करें और हमें जरूर बताएं कि आपको कैसे लगी दोस्तों ऐसी ही मज़ेधा रेस्पीस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आके दवाना ना भूलें और हमारी वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें